हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे अमेजिंग से प्लेटफॉर्म Sonu competition classes पे आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम मिसलिनियस की एक्सरसाइज सोल्व करने वाले हैं, वो भी अपने Conic Section चैप्टर की। Conic Section में हमने अब तक क्या क्या कर लिया, अपने पास Parabola, Circle है, Ellipse है, Hyperbola, इन सब की एक्सरसाइज और इनकी थ्योरी है वो कम्प्लीटली हमने कंप्लीट कर चुके हैं। अब आज हम क्या करेंगे, आज हम अपने मिसलिनियस के एक्सरसाइज के क्वेश्चंस जो हैं एक्सरसाइज के क्वेश्चन सोल्व करेंगे और अपने एग्जाम्पल्स भी हमने पूरे कर लिए थे, जो कि तीन एग्जाम्पल्स थे अपने अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। तो यहाँ पे देखिएगा कि आज हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन करने जा रहे हैं और देखिएगा कि I hope आपको मैंने जितने भी वीडियो डाले हैं वो आपको समझ में आ रहे हो। आप कमेंट करना कैसा मेरा, यानी कि मैं आपको कैसे समझा पा रहा हूँ, अच्छे से समझा पा रहा हूँ नहीं पा रहा हूँ, वो आपके लिए यानी कि मेरे लिए भी अच्छा होने वाला है, इसलिए तो चलिए देखते हैं, अब आगे स्टार्ट करते हैं अपना। तो जो पैराबोलिक अपने पास एक क्या दिया, रिफ्लेक्टर दिया हुआ है, जिसके देखिएगा Diameter क्या दिया हुआ है वो देखने लायक है, वो ट्वेंटी सेंटीमीटर है, वो फाइव सेंटीमीटर क्या है वो एक डेप्थ है। तो रिफ्लेक्टर जैसा है कि जिसमें एक रिफ्लेक्टर Parabola को एक रिफ्लेक्टर माना हुआ है। तो देखिएगा कि कैसे इसका डायग्राम आएगा। डायग्राम देखिएगा, जनरली हम ये बनाएंगे इसका, तो ये अपने पास अब Parabola कुछ नहीं बोला तो हम जनरली यूज़ करने वाला जो रिफ्लेक्टर होता है ना उस तरीके से, तो रिफ्लेक्टर जैसे अपने आमने तो देखेंगे तो जैसे कांच होता है ना उस तरीके का एक क्या है वहाँ पे एक रिफ्लेक्टर दिया हुआ Parabola साइज का है। तो हम कैसे उसको ऐसे ही तो देखते हैं ना, इसलिए उसका जो शेप बनेगा वो ऐसे ही बनेगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे फर्स्टली तो अपने पास देखो रिफ्लेक्टर कैसा बोला हुआ है, इसने Parabola टाइप का बोला हुआ है। तो यहाँ से देखिएगा अपने पास Parabola रिफ्लेक्टर है, ये आया। तो यहाँ से देखिए कैसे क्या करेंगे, यहाँ पे अपने पास ये Parabola और इस प्रकार से Parabola की क्या होती है three D shape, three D shape बनती है ना, तब ये ऐसा दिखता है। अब अपने को दिया हुआ क्या है, पहले देखिए क्वेश्चन, जैसे आपको डायग्राम समझ में आ गया ना सारी कहानी क्लियर हो जाएगी। यहाँ से आप देखोगे तो आपको एक तो दिया हुआ इसका Diameter, the diameter तो अपने पास देखिएगा कि ये है, ये आपका Diameter. अब Diameter आपको कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी सेंटीमीटर, टोटल है ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। अब आगे देखिएगा कि क्या आने वाला है अपने पास, इसकी जो डेप्थ है, अंदर की गहराई है वो देखिए कितनी है, वो अपने पास है फाइव सेंटीमीटर। अब अपने पास देखिए एक पॉइंट यहाँ पे मिलेगा या नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि ये वाली डिस्टेंस आप जानते हो क्योंकि सिमेट्री होगी तो यहाँ पे ये वाली जो डिस्टेंस है वो टेन हो जाएगी। ये आपके पास पॉइंट क्या है फाइव है, तो यहाँ से एक आपको पॉइंट मिल जाएगा, वो क्या मिलेगा, एक्स तो है अपना फाइव और यहाँ से ये कितना हो जाएगा टेन, और ये अपने पास पॉइंट आ गया अपना पी पॉइंट। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो मैं यहीं पे समझा दूंगा आपको क्या करना है। अपने को तो क्या चाहिए, यहाँ पे Focus चाहिए।
समझ में आ गया, Focus का मतलब ए चाहिए। अब ये Parabola की Equation कौन सी है भाई, ये Parabola आपको पता होना चाहिए कि y इक्वल टू कौन सा है, फोर ए एक्स है। अब क्वेश्चन तो यहीं खत्म हो गया कि फाइव जैसे यहाँ पे आप पुट करोगे y और यहाँ पे क्या रखोगे फाइव, वैसे कट कटा के जो आंसर आएगा वही अपने क्या होंगे, आंसर्स होंगे। बट आपको यहाँ पे थोड़ा लिखना पड़ेगा जो भी हमें दिया हुआ है। देखिएगा कि क्या है कि यहाँ पे गिवन क्या है आपको, गिवन दैट, क्या गिवन दैट है कि, कि रिफ्लेक्टर, तो पैराबोलिक रिफ्लेक्टर, पहले तो अपने को Diameter दिया हुआ ना, तो यहाँ से देखिएगा कि डाई, Diameter ऑफ पैराबोलिक रिफ्लेक्टर कितना दिया, रिफ्लेक्टर कितना है इस ट्वेंटी सेंटीमीटर, एंड इसकी डेप्थ देखिएगा, एंड डेप्थ कितनी है, डेप्थ इज फाइव सेंटीमीटर। यहाँ से डेप्थ कितनी है, फाइव सेंटीमीटर है। तो यहाँ से जैसे ये पॉइंट आएगा तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, एक पॉइंट मिलेगा, ये तो ऑब्वियसली बात है। और यहाँ से देखिएगा कि हम क्या करेंगे, एक पॉइंट है तो यहाँ से देखिएगा कि कितना आएगा, तो यहाँ पे एक पॉइंट ले लीजिए आप, इसको P, इसको Q और यहाँ पे इसको R दे दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ से देखेंगे तो जो पी क्यू है ना, ये क्या होंगी, ये दोनों क्या होंगी बाई द, ये क्या होगी टोटल है, जबकि सिमेट्री से पी आर है वो अपने पास क्या आ जाएगा, यहाँ पे टेन आ जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं तो क्या आएगा कि यहाँ से देखिएगा कि length of P R length क्या आएगा, लेंथ ऑफ पी आर क्या आएगी, P R line, length of P R line कितनी है अपने पास, वो है टेन। वो कैसे है, बाई सिमेट्री। यहाँ तक क्लियर आपको, बाई सिमेट्री है। अब सिमेट्री जैसे आई तो यहाँ से पी आर आ गया, अब यहाँ से पी आर आते ही और ये अपने पास है ये, तो फ्रॉम डायग्राम देखिएगा कि वी हैव, अपने पास एक पॉइंट होगा, we have a, we have a point, कहाँ पे लाइज करता है, lies on, lies on Parabola, ये Parabola है, जो कि क्या है, विच जो कि p equal to कितना आएगा, यहाँ से आएगा फाइव कॉमा टेन, ये आने वाला है। यहाँ तक क्लियर है। अब ये पॉइंट होगा और यहाँ से अकॉर्डिंग टू डायग्राम हम क्या लिखेंगे, according to diagram, according to diagram अपने पास देखिएगा कि Equation ऑफ Parabola क्या आएगा, Equation ऑफ Parabola. तो Parabola की Equation क्या है अपने पास, y square equal to four a x, ये अपने पास Equation फर्स्ट आई। अब क्या करना है, इस पॉइंट को इसमें सेटिस्फाइड कराना अपना काम हो गया बस। कि पॉइंट देखिएगा कि पॉइंट पी, पॉइंट पी क्या है अपना, पॉइंट पी क्या है अपने पास, देखिएगा कि एक तो आएगा यहाँ पे टेन, वाई तो अपने पास टेन था और डेप्थ थी उसकी फाइव, टेन थी, ठीक है। तो यहाँ से देखिएगा point P satisfied is satisfied the equation of equation of parabola. तो यहाँ से Equation ऑफ Parabola क्या हुआ अपने पास, देखिएगा कि उसको सेटिस्फाइड करेगी। तो अपने पास देखिएगा y equal to four a x है। अब यहाँ पे y की जगह तो आप टेन पुट कर दो, ठीक है, और फोर ए और x की जगह हम क्या पुट करेंगे, x की जगह हम फाइव पुट कर देंगे। और यहाँ से आपके सामने देखिएगा कि क्या आया, यहाँ पे हंड्रेड आ गया, टेन का स्क्वायर, और ये आएगा ट्वेंटी ए, और जैसे ही अपने पास देखिएगा कि ए आएगा फाइव, तो यहाँ से then अब अपने पास Focus आ गया कि Focus के कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं भाई। Focus के कोऑर्डिनेट्स अपने पास देखिएगा कि यहाँ कुछ भी लेट कर लो, जो कि ए कोमा क्या होता है, ये होता है एफ, ऑब्वियस सी बात है। तो then क्या करेंगे, then coordinate of Focus क्या होंगे, पॉइंट वो होंगे एफ इक्वल टू कितना होगा, ए कोमा जीरो, तो यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी है फाइव, और यही अपने पास क्या होंगे, आंसर होंगे। तो यहाँ तक की बातें क्लियर है I hope आपको। तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड नंबर में, चलिए देखते हैं सेकंड क्वेश्चन क्या बोलता है। एक बोलते आर्च है, एक आर्च है is in the form of parabolic, parabolic form में क्या है, एक आर्च है, it axis vertical, जो इसकी जो एक्सिस है वो अपने पास देखिएगा कि वर्टिकल एक्सिस है। Then arch is the ten metre, ten metre height है और फाइव उसकी चौड़ाई है। हाउ, तो यहाँ से देखिएगा wide is, wide is the two centimetre from the vertex of parabola. एक Parabola है जो कि वर्ट, एक तो देखिए अपने पास क्या दिया हुआ है, एक्सिस तो इसका वर्टिकल है, ये बात नोटेट करने की है। इसका मतलब वर्टिकल है, इसका मतलब हॉरिजॉन्टल पे तो ये आने वाला नहीं है, एक्सिस और आर्क है, ठीक है। तो ये क्या आती है, आर्च यानी कि मेहराब होती है जो कि इस तरीके से अपने पास बनती है। यानी कि जब भी आप कुछ मंदिर वगैरह देखते होंगे जिसमें ऐसे कुछ डिजाइन्स आती है, जिसमें ऐसे कट कट करके ऐसे ऐसी डिजाइन आती है, फिर इधर ऐसी डिजाइन आती है, तो इसको मेहराब बोलते हैं। तो इस तरीके से हम देखेंगे तो ये देखिए कुछ Parabola शेप की है, यानी कि Parabola शेप की आते ही इस तरीके से ये नीचे की तरफ बन रही है। तो आपको यहाँ से आइडिया लगेगा कि ये Parabola देखिएगा ये वर्टिकल पे है, ठीक है, और वर्टिकल पे होते ही क्या होगा, ये देखिएगा कि वर्टिकल लाइन है मेरा। आर्च का मतलब आपको समझ में आ गया कि एक जिस प्रकार से इस प्रकार की एक इस प्रकार की एक डिजाइनिंग होती है जो आर्किटेक्चरिंग में की जाती है, और ये इस तरीके से यहाँ पे ऐसे कट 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 करके इस प्रकार से होती है। तो ये देखिएगा Parabola बना है और नीचे की साइड में बना है कि डाउनवर्ड Parabola बना है, समझ में आ गया। जो कि वर्टिकली क्या दिया हुआ अपने को, जो कि हमें क्या है वर्टिकल एक्सिस तो पहले ही अपने क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो वर्टिकल को समझते हुए फिर ये देखा गया कि आर्च होता क्या है, एक मेहराब टाइप का होता है, ठीक है। तो देखिएगा कि क्या है, अब देखिए इस क्वेश्चन में भी हमें डायग्राम की ज़रूरत पड़ेगी और डायग्राम से ही हम समझ पाएंगे। तो मैंने इस प्रकार की एक डायग्राम आपको ड्रॉ करके बताया जो कि एक Parabola होगा। तो ये Parabola नीचे की तरफ खुलेगा, इसका भी आपको मैंने रीजन बता दिया कि ये क्यों नीचे की तरफ खुलेगा। यहाँ तक की बात क्लियर है आपको। अब यहाँ से इसने बोला है कि जो इसकी हाइट है, सपोज that इसकी जो डायग्राम थोड़ा अच्छा बनाएंगे भाई, सीधा बनाए ये, ठीक है। अब यहाँ से हमारे पास देखिए इस प्रकार की एक शेप बनेगी आर्च। ये आर्च शब्द है ना, ये बीटेक से है, आर्किटेक्चर वर्ड से आया है, ठीक है। तो यहाँ पे इस प्रकार की इस प्रकार की एक शेप बनती है, उसको हम आर्च बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अब अपने पास आया कि इसने देखिए बोला क्या है, अपने पास वर्टिकल एक्सिस का मतलब तो ये आ गया, ये हॉरिजॉन्टल होती तो वर्टिकल एक्सिस ये आई। फिर इसने बोला कि इसकी हाइट है, यहाँ पे देखिएगा कि टोटल हाइट अपने पास कितनी है इसकी, यहाँ से देखिएगा कि जो इसकी देखिए यहाँ तक लेके ऐसे समझ लीजिएगा कि यहाँ तक कि इसकी हाइट है टेन, यहाँ पे इसने बोल दिया अपने को टेन सेंटीमीटर, टेन मीटर दिया हुआ है तो टेन मीटर ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। फिर इसने बोला कि इसकी जो चौड़ाई है भाई, चौड़ाई भी बता दो लगे हाथ ही, ये चौड़ाई आई ये, और ये कितनी है, फाइव सेंटीमीटर है भाई, ठीक है, ये फाइव सेंटीमीटर है टोटली, यानी कि टोटल है ये फाइव सेंटीमीटर। इसको यहाँ पे लिखेंगे टोटल कितनी है भाई, ये है फाइव सेंटीमीटर, ये ध्यान में रखना भाई, ठीक है। यहाँ पे टोटल फाइव सेंटीमीटर है। अब देखिएगा कि इसको क्या करने पड़ेगा, अब आगे देखिएगा कि क्या करना है। तो how many wide is two centimetre, जब ये यहाँ से लेके यहाँ से क्या है अपने पास, ये कितना था टोटल टेन सेंटीमीटर था, ठीक है। अब यहाँ से टेन सेंटीमीटर होते ही आपके लिए है विड्थ, इसकी चौड़ाई, चलो ठीक है देखते हैं। तो यहाँ पे अपने पास देखिएगा कि देन ये जब टू सेंटीमीटर होती है, टू सेंटीमीटर यहाँ पे लेट कर लिया अपनों ने, तो ये कितनी कितनी होती है टू सेंटीमीटर जब आएगी तो ये कितनी चौड़ी होगी, ये अपने को यहाँ पे इसकी वाइड ये पूछ रहा है, ये वाली कि ये कितनी होगी ये बताओ मेरे को, ठीक है। तो ये कैसे बताएंगे हम, इसको बताने के लिए यहाँ पे एक पॉइंट अपने को बताना पड़ेगा कि इसका मतलब ये पूछ क्या रहा है। यदि आप जैसे जैसे इसको पे ऐसे डॉट डॉट डालोगे तो इसका मतलब आपको पूछ रहा है क्या है, अक्ष पूछ रहा है कि इस यहाँ से इस जीरो कोमा जीरो से लेके ये वाली अक्ष यानी कि ये वाली डिस्टेंस कितनी है अक्ष की। तो यहाँ से जैसे आप पॉइंट लेट करोगे तो पॉइंट क्या लेट करोगे कि वर्टिकल डिस्टेंस तो आपकी टू, वर्टिकल डिस्टेंस तो कितनी है आपकी टू, तो वाई आ गया टू। और यहाँ से देखिएगा कि यहाँ पे अक्ष अपने को फाइंड आउट करना है। इसी प्रकार से यहाँ पे आप सी लेट कर लीजिएगा, ठीक है, लेट कर लो सी, और यहाँ पे क्या आने वाला माइनस का अक्ष आने वाला है, और यहाँ पे क्या आने वाला है टू ऐसा का ऐसा आने वाला है, वो भी टू भी क्या आएगा माइनस आएगा भाई, टू भी कैसा आएगा माइनस, क्योंकि हम फोर्थ क्वाड्रेंट में खेल रहे हैं नीचे वाले में, इसलिए वाई नेगेटिव है। तो आपको देखिएगा कि क्या दिया हुआ है कि एक पॉइंट है, देखना पड़ेगा कि यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ना वो, और ये देखिएगा कि ये जितना ये जहाँ पे टेन एंड होता है ना वहाँ पे इसकी चौड़ाई कितनी है फाइव है, इसकी जो चौड़ाई है वो कितनी है फाइव है।
टोटल कितना है, फाइव सेंटीमीटर है। अब देखिएगा कि बोथ ऑफ साइड सिमेट्री होते ही यहाँ पे क्या आएगा, फाइव बाई टू सेंटीमीटर आएगा। तो जैसे ही अब यहाँ पे इसकी हाइट तो कितनी है आपके पास टेन, और एक पॉइंट आपको यहाँ से मिलेगा कि यहाँ से क्या मिलेगा टेन, तो अपने पास देखिएगा कि वाई है इसका, देखिएगा कि हाइट कितनी है इसकी, हाइट देखोगे तो क्या है वाई एक्सिस में है, वाई एक्सिस कितना है इसका टेन, तो यहाँ पे माइनस का तो टेन आया, और एक्स कितना है, एक्स कितना है फाइव बाई टू है। तो ये एक पॉइंट आपको और मिलेगा जो कि इस Parabola पे जैसे आप इसको सेटिस्फाइड कराओगे तो आपको एक ही वैल्यू मिलेगी, ऐसे आपको पूरा Parabola मिल जाएगा। Parabola को जैसे ही इस वाले पॉइंट पे रखोगे तो वहाँ से अपने को अक्स आ जाएगी, इस अक्स को क्या कर दोगे आप, दुगना कर दोगे, तो दुगना करते ही आपके सामने क्या आ जाएगा, अपने पास ये पूरी जो चौड़ाई है वो आ जाएगी। डायग्राम I hope आपको समझ में आया होगा। तो यहाँ तक ये आ गया, और अपने पास ये पॉइंट है, इस पॉइंट को आप पॉइंट दे दीजिएगा कि A B C point P point दे दीजिएगा। यहाँ तक क्लियर है बातें। अब देखिए जो चीज़ें दी हुई है वो हम यहाँ पे राइट डाउन करते हैं, देखिए क्या गिवन है। अब देखिएगा कि ये एक Parabola है, तो इस Parabola की जनरल Equation भी I hope आपको पता होगी। वो अपने पास देखिए कौन सी होगी, तो नीचे की तरफ आ रहा है, डाउनवर्ड आ रहा है, तो x square equal to minus का फोर ए वाई आएगी, और ये अपने पास क्या है, Parabola की Equation है। या आपको ध्यान में होनी चाहिए इस प्रकार से Parabola कौन सा आता है। ये अपने पास एक्सिस है, ये अपने पास वाई है, ये अपने पास एक्स डैश है, और ये अपने पास वाई डैश है। ठीक है, अब चलते हैं आगे। तो गिवन क्या है कि गिवन अपने पास देखिएगा कि लेंथ ऑफ, एक तो अपने को देखिए वर्टिकल तो दिया हुआ ही है, फिर तो एक तो क्या दिया हुआ है गिवन that यहाँ से जो है Parabola किसके अलोंग है, Parabola is along the क्या दिया हुआ वर्टिकल, वर्टिकल एक्सिस। ठीक है, यहाँ से वर्टिकल एक्सिस ये अपने को गिवन है। अब देखिएगा कि लेंथ कितनी दी हुई है, यहाँ से देखिएगा कि आर्च जो अपने पास जो आर्च थी उसकी हाइट कितनी है, arch, arch height is, height is कितना है टेन मीटर है, और इसकी जो चौड़ाई है वो कितनी है एंड फाइव सेंटीमीटर इसकी क्या है चौड़ाई है, एंड फाइव सेंटीमीटर ये कितना है वाइड है, और इस पे वाइड है फाइव सेंटीमीटर, और एट ए बेस जो कि कहाँ पे है, at a, at the base है, यहाँ पे बेस है। How wide is two centimetre, अपने को ये फाइंड आउट करना है कि टू सेंटीमीटर पे वो कितना चौड़ा है। ये बातें बात की, ये अब जब पहले हम इसमें जो भी चीज़ें हमने लिखी है तो वो यहाँ पे हमने लिख दी है। अब देखिएगा अब जो सारा जो प्रोग्राम होने वाला है वो डायग्राम से होने वाला है, जो डायग्राम हमें बताएगा कि यहाँ पे एक पॉइंट है और ये Parabola है, सब कुछ। देखिएगा कि बाई बाय डायग्राम यहाँ से क्या आएगा कि general the general the general equation equation of parabola. यहाँ से Parabola की जो जनरल Equation होने वाली है वो क्या होने वाली है वो देखिएगा। जनरल Equation क्या होगी, वो होगी क्या अपने पास इसके अकॉर्डिंग डायग्राम के अकॉर्डिंग वो होने वाली है अपने पास कि एक्स स्क्वायर माइनस का फोर ए वाई, ठीक है, फोर ए वाई होने वाला है। तो जैसे आप यहाँ पे क्या करोगे, अब ये आ गया। अब अकॉर्डिंग टू डायग्राम अपने पास देखिए एक पॉइंट है, according to diagram a point. अब एक अपने पास क्या होगा, पॉइंट होगा, कौन सा होगा देखिएगा कि पॉइंट, इसको हमने क्या नेम दिया था, पी, पी पॉइंट था। पी पॉइंट क्या है अपने पास, फाइव माइनस का ये माइनस का टेन। अब ये कहाँ पे लाइज करता है, लाइज ऑन दी Parabola, जो कि Parabola पे क्या कर रहा है, लाइज कर रहा है। जैसे Parabola पे लाइज करेगा तो इसको सेटिस्फाइड करेगा, देन क्या करेगा, then it, it satisfied, it is, it is satisfied the equation of, it is satisfied the equation of parabola. ये Parabola को क्या करेगा, सेटिस्फाइड करेगा। अब जैसे ये Parabola को सेटिस्फाइड करेगा तो यहाँ से देखिए अक्ष तो कितना हो गया इसका, अक्ष तो यहाँ से, अरे यहाँ पे अक्ष तो कितना हो गया फाइव टू का होल स्क्वायर और इक्वल टू माइनस का फोर ए, और यहाँ से वाई की वैल्यू कितनी आई है, यह आई है टेन। अब जैसे इसको आप सोल्व कराओगे तो देखिए क्या आएगी, यहाँ पे प्लस का आ जाएगा आपके सामने, ये आएगा ट्वेंटी, नीचे आएगा कितना फोर, और इधर कितना आएगा फोर टी और ए। अब ए यहाँ से भी क्या आएगा आपके सामने फाइव अपॉन में थर्टी टू, ये आया ए। यहाँ तक क्लियर हो गया आई होप आपको बातें। अब देखिए क्वेश्चन है, इनमें कुछ कॉमेडी भी नहीं हो सकती है, ये बात है। क्या कॉमेडी कराएं, जो कैलकुलेशन है जोड़ो तोड़ो फोड़ो बस यही चल रहा है यहाँ पे तो, और क्या कराएं। अब ए की वैल्यू पुट कर दो, कि यहाँ से देखिएगा put a equal to five by thirty two in equation कौन सी अपने पास x square equal to minus का फोर ए वाई। तो यहाँ से क्या आएगा, जैसे इसमें पुट करोगे तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू यहाँ से आएगा फोर इंटू ए की वैल्यू आएगी फाइव बाई थर्टी टू और यहाँ से आएगा वाई। अब यहाँ से देखिएगा कि एक्स स्क्वायर और यहाँ से एट टाइम चला जाएगा तो ये आएगा फाइव बाई एट और यहाँ पे आएगा वाई। तो ये अपने पास देखिए एक Parabola की Equation आ चुकी है कंप्लीटली। अब अकॉर्डिंग टू डायग्राम अब अपने को क्या चाहिए, वाई चाहिए, ठीक है ना। वाई क्या चाहिए अपने को, क्या चाहिए, two metre then length of, वो कितना चौड़ा होगा, वाइड कितना होगा, ठीक है। वेन अब देखिएगा कि हम क्या करेंगे, वेन कि देखिएगा कि वेन क्या है कि height, height is two centimetre from vertex then, vertex then अपने पास, तो देन वो क्या पूछ रहा है कि how much, how much arch is wide, ये अपने को यहाँ से पूछा जा रहा है कि वो कितनी लंबी होगी। तो अकॉर्डिंग टू डायग्राम, अब वही बात है कि इस क्वेश्चन को हम क्या करेंगे, डायग्राम पे सब कुछ डिपेंडेंट है। अकॉर्डिंग टू डायग्राम अपने पास एक पॉइंट होगा जो कि क्या होगा, इस Parabola पे लाइज करेगा। अब देखिए रुकिए कि हमने क्या किया कि ठीक है, तो यहाँ से उसको कि अब देखिएगा इस क्वेश्चन में अपने को क्या करना पड़ेगा, कुछ लेट करना पड़ेगा। वो था इसकी ये हाफ वाइड लेंथ, ठीक है ना, इसलिए तो इसको हमें ले, लेट किया है कि अक्स है हाफ जो वाई वाई उसकी लेंथ है वो, तो ये जो अक्स है, x is half length of wide, जो इसकी चौड़ाई है उसकी क्या है, ये हाफ लेंथ है अक्स। तो यहाँ से हमें पता चल जाएगी जब हम इसको टू टाइम्स कर देंगे तो टोटल क्या आ जाएगी, अपनी वाइड आ जाएगी उसकी Vertex, जो अपना Parabola है, ठीक है। Of total length of wide of total length of wide, जो हाफ लेंथ वाइड ऑफ चौड़ाई की जो हाफ लेंथ है वो क्या है, एक्स है। तो इसमें थोड़ा इसको ना करके यहाँ पे हमें आगे ऑफ करेंगे, ऑफ जो अपने पास क्या है आर्च है इसका, यहाँ तक क्लियर है। अब अपने पास देखिएगा कि एक पॉइंट होगा तो कि we have a एक पॉइंट होगा जो कि क्या है, लाइज करता है on the Parabola, lies on क्या होगा, we have a point lies on Parabola. यहां से Parabola पे क्या कर रहा है, वो पॉइंट लाइज कर रहा है, और वो क्या है अपने पास, विच पॉइंट क्या है, विच पॉइंट सी होगा, जो कि आपके पास में क्या होगा, देखिए अक्ष तो देखिएगा कि अक्ष तो पॉजिटिव आएगा, नीचे क्या आएगा टू सेंटीमीटर पे पूछ रहा है ना, तो टू सेंटीमीटर माइनस का टू, यही होगा ना, देखिए माइनस का टू, और हमने ये पॉइंट है। अब ये पॉइंट क्या करेगा, इस Parabola को सेटिस्फाइड करेगा, ठीक है। तो then point कौन सा है ये अपने पास, सी, एक्स माइनस का two satisfied the equation of equation of Parabola, इसको क्या करेगा, सेटिस्फाइड करेगा ये। अब जैसे ही इसको सेटिस्फाइड करेगा तो x इक्वल टू आपके सामने आएगा y अपॉन में टू और ये y है। अब इस पॉइंट को यहाँ पे पुट करा दो तो यहाँ से आपके सामने आएगा x इक्वल और ये कितना आएगा, यहाँ पे आ जाएगा माइनस का ये टू, और यहाँ से ये तो एट था ना, हमने टू कैसे लिख लिया भाई, ये अपने पास है एट, ये अपने पास है एट, ठीक है। आगे देखिएगा कि y, y की वैल्यू कितनी है, माइनस का टू। अब देखिएगा कि x इक्वल टू आपके सामने आएगा कितना, ये आएगा, ये फोर से फोर गया और ये आ गया फाइव बाई फोर। अब इसकी जो वैल्यू आएगी वन पॉइंट और टू पॉइंट फाइव आएगी, और यहाँ से देखिएगा कि x की वैल्यू तो आपके सामने आएगी under root one point two, plus करना पड़ेगा क्योंकि लेंथ है इसलिए अंडर रूट में प्लस माइनस आएगा, बट हम करेंगे x इक्वल टू क्योंकि हमें लेंथ चाहिए तो प्लस वाला लेंगे because लेंथ, ये आ गया, ठीक है। अब जैसे आप यहाँ पे देखिएगा कि अपने पास तो पूरी वो चाहिए ना, उसकी वाइड कितना होगा, तो यहाँ पे देखिएगा कि अब अपने को क्या चाहिए, लेंथ ऑफ ये चाहिए पूरा बीसी, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिएगा कि we need We need to length of BC. अब जो BC होगा वो क्या होगा, BC equal to ये आएगा, BC equal to क्या आएगा, टू एक्स। अब जैसे ही आपको टू और अंडर रूट में वन पॉइंट इसको सोल्व करोगे तो आपके पास ऑलमोस्ट टू पॉइंट फोर थ्री क्या आएगा, आंसर आएगा इसका ये। तो यहाँ तक I hope आपको क्लियर होगा आंसर। तो ये अपने पास इसकी लेंथ आएगी और ये किस में आएगी, सेंटीमीटर में आएगी, यही अपने क्या है आंसर है। तो देखिए थोड़ा सा लेंथी प्रोसेस है क्योंकि इसमें बातें लिखनी पड़ती है बहुत ज़्यादा, इसलिए। तो ये अपने पास सेकंड नंबर का क्वेश्चन है जो कि कंप्लीट होता है। अब आते हैं हम थर्ड नंबर में। अब देखिए थर्ड नंबर का क्वेश्चन देखिए कितना बड़ा है और इसमें एक एनसीईआरटी में क्या है, इंग्लिश मीडियम में थोड़ा सा मिस्टेक भी है इसमें, वो मैं आपको बता ही दूंगा यहाँ पे क्या है। देखिएगा कि एक अपने पास क्या है, यूनिफॉर्म लोडेड सस्पेंस ब्रिज है, hanging in the form of a parabolic, the roadway which is horizontal and hundred metre long is supported. जो कि क्या है, हंड्रेड मीटर तो क्या है हॉरिजॉन्टल। अब की बार ये जो लाइन दी हुई ना इन्होंने, ये पूरी तरीके से गलत दी हुई है, यानी कि इसने ये बोलना चाहिए था जो उसकी हॉरिजॉन्टल थी वो लेंथ है हंड्रेड मीटर है, और आगे देखिएगा कि इसने वर्टिकली क्या दे दी, जब हंड्रेड मीटर बोला ना तो इसने आगे वर्टिकल बोल दिया, बट वर्टिकली उसको केबल है ना वो कितनी थर्टी सेंटीमीटर है। और फिर है इसकी शॉर्टेस्ट जो उसको बांधने में जो काम में आ रहा है ना वो है अपने पास सिक्स सेंटीमीटर है, और लॉन्गेस्ट है वो अपने पास कितनी है, थर्टी सेंटीमीटर है। तो फाइंडिंग, तो इसने क्या बोला कि ये बोला कि finding the length of supporting wire, supporting wire की क्या है आपको लेंथ बतानी है attach to roadway eighty centimetre from middle, यानी उसके मिडिल से एटी सेंटीमीटर जब भी हम क्या करते हैं उसके जोड़ते हैं तो वहाँ पे अपने को क्या बतानी पड़ेगी कि लेंथ बतानी है, finding the length of supporting wire, ठीक है, सपोर्टिंग वायर की लेंथ बतानी है। तो यहाँ से देखिए पहले इतना क्वेश्चन से तो कुछ ही आपको आइडिया नहीं लगेगा पहली बात तो, जैसे हम डायग्राम जैसे जैसे ड्रॉ करते जाएंगे वैसे वैसे बातें क्लियर होती जाएंगी। अब देखिएगा कि पहले तो अपने पास यहाँ पे देखिए एक थोड़ा सा आइडिया लीजिएगा कि हैंगिंग ब्रिज होता कैसे, ऐसे होता है थोड़ा ऐसे, तो इसका मतलब अपवर्ड Parabola, यानी कि ये चीज़ें आपको थोड़ा ऐसे कैसे हम डिसीजन ले पा रहे हैं कि अपवर्ड Parabola होगा, डाउनवर्ड होगा या एक्सिस पे आएगा, ये बातें क्या होंगी, जैसे हमारे पास जो शेप बोलेगा, जैसे हैंगिंग ब्रिज होता है तो वो ऐसे होता है, नीचे लटका हुआ ऊपर ओपन ऐसे झूला हुआ, इसलिए उस तरीके से हम जाएंगे। तो यहाँ पे एक्स वाई कोऑर्डिनेट्स हम लेते हैं, ये है और ये। अब देखिएगा कि ये जो लेंथ है आपके पास में एक चीज़ दी हुई है उन्होंने कि, कि इसने देखिएगा हंड्रेड मीटर तो है ये, ठीक है, यहाँ से एक सपोर्टिंग वायर है उसके लिए, सपोर्टिंग वायर है वो क्या है, इस तरीके का है जो कि नीचे है, ये ध्यान में रखना। ये सपोर्टिंग वायर है यहाँ पे हंड्रेड मीटर, और हैंगिंग ब्रिज है ना वो ऐसे है। हैंगिंग ब्रिज को सपोर्ट करने के लिए उन्होंने इस प्रकार से ये हैंगिंग ब्रिज है जो कि ये, ठीक है। अब इसको सपोर्ट देने के लिए उन्होंने क्या है, नीचे की तरफ वायर दिए, तो थोड़ा सा उसे दूरी पे दिए, ठीक है। अब वो जिसकी जो हॉरिजॉन्टल लेंथ है वो कितनी है, वो अपने पास हंड्रेड मीटर। समझ में आ गई बात। अब इसने क्या बोला कि इसने ये बोला कि यहाँ तक अपना हंड्रेड है, तो इसको यदि इसको हैंगिंग ब्रिज को यानी कि इसको सपोर्टिंग के लिए जो हाईएस्ट जो अपने दिया हुआ है ना वो तो है अपने पास देखिएगा कि थर्टी, जो थर्टी मीटर की क्या है एक वायर है ये, और एक चीज़ और दी हुई है उसने थर्टी मीटर की, और एक इसने बोला सपोर्टिव वाई वर्टिकल लाइन जो कि थर्टी मीटर है हाईएस्ट, और शॉर्टेस्ट बिटवीन कितनी है वो है सिक्सटी मीटर, यानी कि इसकी जो शॉर्टेस्ट यानी छोटी से छोटी जो है। अब आपको पता होना चाहिए कि शॉर्टेस्ट हम कहाँ से दे सकते हैं, इसके वर्टिकल से दे सकते हैं, और यहाँ पे आगे जाओगे तब भी बढ़ेगी और इससे इधर जाओगे तब भी लेंथ बढ़ेगी, इसलिए हमने यहाँ पे इसको क्या दिया है सिक्स, सिक्स मीटर की एक सपोर्टिव लाइन से जोड़ा है इसको यहाँ पे। समझ में आ गई। यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा सा ये, तो यहाँ से आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए ये इसकी एक सपोर्टिव लेंथ है, सपोर्टिव वायर है जो कि अपने ने क्या किया है ये जोड़ा है। यहाँ तक क्लियर है आपको बातें। अब जैसे इसने क्या बोला कि जब हमने इसको क्या दिया अट्ठारह दिया, कि अब अपने से ये पूछ क्या रहा है वो बात का जवाब देना अपने को, तो यहाँ पे ये हो गया, ये इसका Vertex हो गया, और यहाँ से थोड़ा सा ध्यान दोगे तो अपने पास देखिएगा कि ये डिस्टेंस कितनी है, ये वाई, तो यहाँ से देखिएगा कि अपने पास ये तो टोटल है अपने पास हंड्रेड, ये इसका Center है, तो यहाँ पे हाफ तो ये हो गई ना, इतनी से इतनी तक लेके ये कितनी हुई, ये अपने पास क्या होगी पचास मीटर, ठीक है। ये तो पचास मीटर होगी जो कि इसके भी पैरेलल होने वाली है, तो यहाँ पे एक पॉइंट होगा जो कि पे, इसके Parabola पे आएगा। अब यहाँ पे अपने को Focus वगैरह किसका आइडिया नहीं है तो पहले Focus भी निकालना पड़ेगा, और इस Parabola को आपको पता है कि इसकी जो Equation है वो क्या है, x square equal to four a y. अब यहाँ से ए भी तो निकालना पड़ेगा, ए निकालने के लिए अपने को क्या चाहिए, एक पॉइंट चाहिए। अब पॉइंट तो यहाँ से मिलेगा कि ये अपने पास अक्स तो कितना है फाइव, और इसका देखिएगा कि ये टोटल है कितनी, यानी कि थर्टी है, जबकि हाफ यहाँ से देखिए सिक्स मीटर जाएगा तो ट्वेंटी फोर ही बचेगा।
सब समझ गए। तो यहाँ से आपके लिए आएगा 24, यहाँ तक क्लियर होगा। तो एक पॉइंट आ गया अपने पास, यहाँ पे पी पॉइंट हो गया जो कि क्या है इस Parabola पे आएगा जिससे हमें ए मिलेगा। अब देखिएगा कि यहाँ तक की बात है। अब देखो जो हमें फाइंड आउट करना वो देखिए, यदि हमने इसने क्या किया कि finding the length of supporting wire, अपने को सपोर्टिंग वायर की कितनी क्या है कि सपोर्टिंग वायर की क्या चाहिए अपने को, लेंथ चाहिए, लेंथ चाहिए कितनी, यदि 8 मीटर क्या हो मिडिल में हो, ठीक है। तो यहाँ से अपने को देखिएगा 6 मीटर है, तो finding the length of supporting wire, ये अपने पास सपोर्टिंग वायर होगा, तो रोड वे 8, यानी कि यहाँ से यदि इसने इसको क्या दिया कि, कि इसने इसको यदि 18, यदि 18 के ऊपर यहाँ पे आया है ये, तो इसको कितने, इसके लिए सपोर्टिंग वायर कितना देना पड़ेगा इसको। तो सपोर्टिंग वायर देने के लिए देखिएगा कि यहाँ से इसको ये वाला तो देना ही पड़ेगा पहले, ठीक है। तो इतना तो नीचे वाला तो फिक्स हो गया, बट ऊपर वाला तो हमें निकालना ही पड़ेगा। अब ऊपर वाले को निकालने के लिए हमें इसको क्या मान लिया कि वाई मान लिया, भाई ये तो है नहीं अपने पास, ये तो अपने पास है नहीं, वाई मान लिया। और नीचे का देखिएगा कि 18 अपने को दिया हुआ है, तो यहाँ से देखिए जब 18 आया है तो उस समय हमें कितना इसको सपोर्टिव वायर देना पड़ेगा। तो यहाँ से 6 तो है लेकिन वाई अपने को निकालना पड़ेगा, ठीक है ना पूरा। तो अब आगे चलते हैं हम, यहाँ पे दो पॉइंट अपने पास, यहाँ पे भी क्या आ गया, बी पॉइंट आ गया अपना। तो सारी देखिए डायग्राम पे डिपेंडेंट कंडीशंस है और कुछ भी नहीं है। तो देखिएगा कि क्या है, roadway which is horizontal, जो टोटल रोडवे जो लेंथ है, टोटल रोडवे लेंथ कितना है, इज कितना दिया हुआ अपने पास 100 मीटर। अब देखिए अपने पास दो चीज़ें यहाँ पे दी हुई है, दो सपोर्टिव वायर दिया हुआ है, एक तो शॉर्टेस्ट दिया हुआ है, एक लॉन्गेस्ट दिया हुआ है। तो यहाँ पे क्या है कि shortest, shortest wire length for shortest, shortest wire length is कितनी है उसकी, 6 सेंटीमीटर है, और वो किसके लिए है, फॉर सपोर्ट। यहाँ से सपोर्ट देखिएगा एस यू सपोर्टिंग वायर, ठीक है, ये अपने पास शॉर्टेस्ट सपोर्टिंग वायर है। एंड एक देखिएगा कि इसको क्या दिया अपने ने, लॉन्गेस्ट सपोर्ट वायर भी दिया हुआ है, ये देखिएगा 30 लॉन्गेस्ट, और एक है लॉन्गेस्ट कितना है वो अपने पास देखिएगा कि कितना है, 30 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर लॉन्गेस्ट 30 सेंटीमीटर क्या होने वाला है, longest supportive wire, supportive wire. अब सारी जो कहानी चलने वाली है सब कुछ डायग्राम से चलने वाली है और कुछ भी नहीं है। तो ये तो चीज़ें अपने को दी हुई है, अब फाइंड आउट जो करना है वो एंड में करेंगे। तो यहाँ से अब देखिएगा कि क्या है, अकॉर्डिंग टू डायग्राम करना है अपने को, अकॉर्डिंग टू, अकॉर्डिंग टू डायग्राम देखिएगा कि क्या करना है अपने को, ठीक है। According to diagram general equation of, general equation of Parabola क्या होगा वो देखिएगा कि यहाँ पे Parabola क्या होने वाला है, वो अपने पास x square equal to four a y होने वाला है, ठीक है। अब अपने पास एक पॉइंट होगा जो कि लाइज होगा, तो ए पॉइंट यहाँ से क्या करेगा, लाइज करेगा किसके ऊपर, Parabola पे। Point, a point lies on, lies on, lies on Parabola, किसके ऊपर लाइज करेगा, Parabola पे लाइज करेगा, जो कि क्या है अपने पास, point lies on the Parabola which किसके ऊपर है, वो आएगा 50 और 24, ठीक है, विच 50 एंड 24 जो कि क्या है, पॉइंट पी है, ठीक है। यहाँ पे तो इसको सेटिस्फाइड करेगा, इसको सेटिस्फाइड करेगा तो आप इसको तो लिखिए 50 और ये इसको सेटिस्फाइड करेगा ना ऊपर वाली Equation को, तो ये आएगा ए और वाई आ गया आपका 24। यहाँ तक क्लियर है I hope आपको। तो चलिएगा आगे हम कैलकुलेशन करते हैं इसकी क्या आने वाली है। तो यहाँ से आएगा ये और आगे देखोगे तो क्या आएगा आपके लिए, ये आएगा four, four into four into twenty four into A, और यहाँ से क्या है ये आ गया 4। अब देखिए इसको 4 से डिवाइड कर दो तो कितना आने वाला आपके लिए, यहाँ से तो कितना आएगा 20 और ये गया 1 और ये कितना गया ये, तो ये कितना हो गया यहाँ से, ये तो गया ये 2 टाइम्स, फिर 2 से एक बार और जाएगा 25 चला गया। अब नीचे देखिएगा कि ये क्या आएगा 25 अपॉन में 24, ठीक है, रुकिए यहाँ से 4 इंटू ट्वेंटी फोर है ना, तो सही है 4 इंटू ट्वेंटी फोर यहाँ तक सही है।
यहाँ पे ठीक है ट्वेंटी फोर, और ये कितना आ गया अपना ए आ गया। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होगी। सिक्स है क्या, ऊपर भी और डिवाइड हो रहा है क्या, सिक्स थर्टीन नहीं होगा, फिर यही आएगा ए की वैल्यू। तो देन अपने पास देखिएगा कि देन Parabola की Equation क्या आएगी, देन Equation ऑफ Parabola, यहाँ से Parabola की Equation देख लीजिएगा। तो यहाँ से अपने पास आएगा क्या, x square equal to four into कितना आने वाला है, ए की वैल्यू कितनी है यहाँ पे ये है, और यहाँ पे देखिएगा कि ये कितनी है ट्वेंटी फोर है, और ये अपने पास वाई आया। अब यहाँ से देखिएगा कि एक्स स्क्वायर इक्वल टू यहाँ पे कितनी टाइम्स गया छः सौ पच्चीस इक्वल टू नीचे कितनी टाइम गया सिक्स टाइम्स गया और वाई टाइम्स गया। यहाँ तक क्लियर है आपको। तो यहाँ से अपने पास देखिए एक्स, ये तो अपने पास जनरल Equation आ चुकी है इसकी, ये तो ये इसकी क्या है जनरल Equation है। अब जनरल Equation आ चुकी है तो आगे देखिएगा कि क्या है। अब अपने को देखिएगा कि क्या पूछ रहा है, जब वो 80 मीटर के ऊपर था तो वहाँ पे बताइए कि उसका ये 80 मीटर क्या है, ये ये वाली है ना 80 मीटर, तो अपने को क्या चाहिए वाई चाहिए। समझ में आ गई बात कि वाई चाहिए अकॉर्डिंग। देखिए अब अपने को नीड है क्या, length of supporting wire, length of supporting wire attach to the roadway 80 metre from midway, ठीक है। तो यहाँ से देखिएगा कि क्या आएगा, यहाँ से देखिएगा कि कितना आएगा, वी नीड टू क्या है, we need to length of supporting wire, ठीक है, length of supporting wire when roadway length कितनी है अपने पास, लेंथ इज 80 सेंटीमीटर, ठीक है, 18 सेंटीमीटर है ये है ना, 18 सेंटीमीटर, ओहो 18 मीटर भाई, 18 मीटर। तो यहाँ तक की क्लियर आपको बातें।
यहाँ से आ गया 80 मीटर। अब देखिएगा कि अपने पास तो देन इस कंडीशन से देन पॉइंट क्या होगा, पॉइंट अपने पास होगा 18 इन वाई कहाँ पे लाइज करेगा, lies on the lies on the Parabola. तो Parabola पे स्थित होगा तो ये Parabola को क्या करेगा, सेटिस्फाइड करेगा। तो यहाँ से अपने पास देखिएगा अक्ष तो कितना है 18 का स्क्वायर आया है और इक्वल टू ये कितना आएगा 625 और कितना आ गया यहाँ पे 6 इक्वल टू वाई। अब यहाँ से आगे सोल्व कर लोगे तो आपके लिए क्या आ जाएगा, वाई आ जाएगा। और आप आगे क्या ही इसको देखिएगा 18 इंटू एटीन है और ये कितना आएगा थर्टी ट्वेंटी फाइव है और ये, ये तो 6 है, ठीक है, और ये वाई है। यहाँ से इसकी लेंथ देखिएगा कि क्या आने वाली है आपके लिए, वाई, इसको कैलकुलेट करना पड़ेगा भाई, और कुछ नहीं है इसका, तो किसी से कट भी नहीं रही ना ये तो। 18 इंटू एटीन और अपॉन में 6 और ये कितना आएगा 625 इक्वल टू वाई। अब ये जो लेंथ है ना अपनी इस क्वेश्चन में, ये वाली वाई, अब ये तो आई है कितनी, इतनी। अब अपने को रोडवे से इसकी अटैच करना है ना, तो रोडवे ये देखिए प्लस सिक्स और ऐड करना पड़ेगा। और ये जो बाकी की कैलकुलेशन है आपको क्या करनी है, तो यहाँ से देखिएगा कि अब जो टोटल लेंथ ऑफ क्या होगी, सपोर्टिव तार यानी wire from, from the roadway, from the roadway, तो ये कितनी होगी, तो ये आएगी अपने पास जो आई है वाई में क्या कर दो 6 और ऐड कर दो, तो कुछ यहाँ से इनको मल्टीप्लाई करा के इनको सोल्व करना पड़ेगा आपको, और ये 625 आएगा प्लस में इसमें 6 ऐड कर देना, यही आपका क्या होगा आंसर होगा। तो इतना तो आप कर ही कर सकते हो ना, डिवाइड करके डिवाइड, बस मल्टीप्लाई करके डिवाइड करना है, तो यहाँ से वाई आ जाएगा। और यहाँ तक अपना ये क्वेश्चन नंबर 3 होता है क्लियर। अब चलते हैं हम आगे। अब देखिएगा कि हम अपने फोर्थ नंबर के क्वेश्चन पे डिस्कस करते हैं। देखिएगा कि क्या है, an a arc is the in the form of the semi, semi ellipse, यानी एक आर्च है जो कि सेमी Ellipse की फॉर्म में है और it is the 80 metre wide है, जिसकी चौड़ाई है वो 80 मीटर है, and 2 metre height is from the centre, then finding the height of the arch of 0.1 centimetre 1.5 from the from the one end. देखिएगा कि क्या है ये, थोड़ा सा आपको अब यहाँ से कुछ शेप सेमी Ellipse दिया हुआ है, ठीक है, और अपने को कुछ हाइट के बारे में पूछा हुआ है। और देखिएगा कि सेमी Ellipse है तो पहले हम जनरली जो फर्स्ट फॉर्म आती है ना उसी को यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अपने पास पहले Ellipse बनाते हैं, टोटल Ellipse तो Ellipse बोलते हैं, हाफ अपने पास ऐसा बनता है भाई, हाफ Ellipse ऐसा होता है, ये Ellipse है। अब इसने क्या बोला देखिएगा कि एट मीटर हाइट है, एट मीटर तो ये कितना है, वाइड है, यानी कि चौड़ा है, कहने का मतलब है इतना ये चौड़ा है, इतना इसका क्या है, Area है एट सेंटीमीटर। यहाँ तक क्लियर है। अब इसमें देखिएगा कि क्या है, टू सेंटीमीटर इसकी क्या है, टू सेंटीमीटर इसकी हाइट है, इसकी हाइट आ गई अपने पास टू सेंटीमीटर। तो टू सेंटीमीटर जैसे इसकी हाइट आई, ये अपने पास टू सेंटीमीटर आ गई, यहाँ से टू सेंटीमीटर आ गई। अब इसने क्या बोला है कि, कि इसने बोला कि finding the height of the arch at the end point of one point one centimetre of one end point, यानी कि यहाँ से ये इसका जो एंड पॉइंट है, ये इसके दो एंड पॉइंट्स हैं, ठीक है। अब इनसे क्या करना है कि वन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर पे इसकी हाइट देखनी है अपने को। समझ में आ गई बात कैसे देखनी है ये। तो यहाँ से देखिएगा कि वन एंड पॉइंट, तो यहाँ पे ये पूछ रहा है इससे पीछे क्या कि वन सेंटीमीटर फ्रॉम one point five centimetre पीछे, इस एंड पॉइंट से पीछे, तो यहाँ तक का कितना एक्स आया है, यहाँ पे अपने पास टोटली कितना है, ये फोर है, हाफ हो गया, इसका Center है, दोनों साइड सिमेट्री है। फोर में से कितना जाएगा, वन पॉइंट फोर में से, तो ये यहाँ का जो पॉइंट आने वाला है आपको वो कितना आएगा, टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अब जैसे ये टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आया तो यहाँ पे पॉइंट क्या मिला आपको, पॉइंट मिला है टू पॉइंट और ये अपने पास में वाई आया, सही है यहाँ तक की बातें। और इसको हमने कोई पी पॉइंट नेम दे दिया, पी है। तो ये अपने को यहाँ से वाई निकालना है। वाई कैसे फाइंड आउट, हाइट तो यही है ना इसकी कि टू सेंटीमीटर एंड पॉइंट से इसकी हाइट बता दो ये कितनी है, वन पॉइंट फाइव पीछे, यानी कि ये क्या पूरा from the one end point at a one point five centimetre, यहाँ से वन, वन एंड पॉइंट से वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर यहाँ इसके पीछे, तो ये टू पॉइंट फाइव बना है। समझ में आ गई। तो यहाँ से ये अपने पास फोर है। अब देखिएगा कि इसकी पहले ये Ellipse है, तो पहले हम इस Ellipse की क्या निकालेंगे, Equation निकालेंगे, फिर ये पॉइंट उसमें रख देंगे, बस इतना ही काम करेंगे, वहीं से अपनी हाइट आ जाएगी। क्लियर है बात। तो देखिएगा गिवन क्या है, गिवन दैट क्या है कि अपने पास कि एक तो क्या है कि wide of semi ellipse is कितना है अपने पास 8 है, और इसकी देखिएगा कि हाइट कितनी है, हाई, और यहाँ से देखिएगा कि high height of semi ellipse कितना है अपने पास, वो है अपने पास 2 सेंटीमीटर फ्रॉम सेंटीमीटर। सब कुछ मीटर में है भाई, कुछ भी सेंटीमीटर में नहीं है, ठीक है। अब इसमें अपने को ये सब तो दिया हुआ है, तो क्या करेंगे अकॉर्डिंग टू डायग्राम, देखिएगा अकॉर्डिंग टू डायग्राम, यहाँ से देखिएगा कि अकॉर्डिंग टू डायग्राम चलेंगे तो लेंथ ऑफ Major Axis क्या आएगी कि length of, length of major axis of semi ellipse दिया हुआ है ना अपने को, तो भाई ये सेमी Ellipse आ गया, वो आती है कितनी, यहाँ पे तो ये देखेंगे तो ये तो टू ए ही है और ये टू ए है, और अपने को गिवन कितनी है 8, तो ये ए, और यहाँ से ए की वैल्यू तो अपने पास 4 आ गई, और इसने देखिएगा डिस्टेंस कितनी दी हुई है अपने को Center से 2, तो यहाँ से अपने को क्या मिल जाएंगे, पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स मिल जाएंगे बी का। तो अब देखिएगा कि we have कि माइनर जो अपने पास एक्सिस आएगा, Minor Axis लेंथ कितनी है वो अपने पास है बी, और बी इक्वल टू कितना है, यानी Minor Axis ये ऊपर वाला है जो कि बी है ना, हाफ हाफ है ये, पूरा माइनर भी नहीं है भाई, क्या है पूरा माइनर भी नहीं है, ये थोड़ा सा गलत पॉइंट हो गया अपना, है ना। तो देखिए थोड़ा सा, क्योंकि ये पूरा माइनर तो टू बी होता ना, बट हाफ दिया हुआ है, तो इसलिए देखिएगा कि क्या दिया हुआ है कि यहाँ पे दी हुई है कि height, height of ellipse, semi ellipse भाई, सेमी Ellipse is is कितनी है, 2 मीटर है ना, तो then अपने पास b इक्वल टू कितना आ गया, 2 मीटर। अब यहाँ से सीधा हम Equation लिख देंगे। देन अब देखिएगा कि then equation of ellipse, ellipse क्या आएगी, Ellipse क्या है Equation, तो यहाँ से ए, ए की वैल्यू कितनी है अपने पास 4 है, 4 का होल स्क्वायर प्लस यहाँ से देखिएगा कि y कितना है, y अपने पास है 2 और ये है अपने पास 2 का होल स्क्वायर इक्वल टू 1। और यहाँ से देन Equation क्या आएगी अपने पास, वो आ गई एक्स स्क्वायर अपॉन में 6 प्लस का, यहाँ से आएगी y और नीचे कितना आएगा 4 इक्वल टू 1। और ये तो अभी तो Equation आई है भाई, अब एक पॉइंट और होगा। अब अपने को वी नीड टू हाइट चाहिए ना, तो देखिएगा कि when the point end from 1.5 centimetre, तो यहाँ से देखिएगा कि क्या दी हुई है कि वी नीड टू, अपने को क्या है, we need to height of ellipse, semi ellipse, semi ellipse. अब हाइट ऑफ सेमी Ellipse चाहिए ना अपने को, कब चाहिए, क्या है कि व्हेन, देखिएगा कि क्या दिया कि when a point 1.5 centimetre, when point is 1.5 centimetre from one end point, ये वन एंड पॉइंट पे है। तो देन अब यहाँ से तो इसको फाइंड आउट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो हमारे पास एक क्या होगा, पॉइंट होगा, वी हैव ए पॉइंट, क्या होगा देखिएगा डायग्राम में, डायग्राम में अपने पास पॉइंट पी होगा ना, तो अपने पास पी है, वी हैव ए पॉइंट P है जो कि 2.5 है, है ना, lies on semi ellipse, semi ellipse पे है। और यहाँ से क्या आएगा, सेमी Ellipse पे है तो ए और नीचे कितना आएगा 16 प्लस वाई और नीचे कितना आएगा 4 और इक्वल टू 1। अब ये इसको सेटिस्फाइड करेगा तो एक्स की वैल्यू तो कितनी है अपने पास 2.5 फाइव और ये कितना आएगा सिक्सटीन और ये इक्वल की प्लस का y equal to four equal to one है। क्लियर है यहाँ पे। अब इसको सोल्व करोगे तो सिक्स पॉइंट टू फाइव आएगा, ये आपका सिक्सटीन आएगा और ये वाई स्क्वायर आएगा और ये आएगा। अब इसको क्या कर दो, वन में से सब्ट्रैक्ट कर दो ये सारी बातें, तो ये वन वाई, ओहो यहाँ पे रुकिएगा, हाँ वाई तो चाहिए ना, हाँ सही है, वन और ये आएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव अपॉन में ये आएगा सिक्सटीन और आप देखिएगा कि अपॉन में क्या है फोर और यहाँ से अपॉन में फोर है। अब इसको देखिएगा कि सिक्सटीन माइनस का सिक्स पॉइंट टू फाइव अपॉन में सिक्सटीन। अब ये देखिएगा कि y, अब यहाँ से सिक्स जाएगा तो ये कितना बचेगा टेन पॉइंट टू फाइव अपॉन में, और देखिए इधर का फोर इसको कट कर देगा तो फोर आएगा, सही है यहाँ तक। अब आगे देखिएगा कि इसको सोल्व करने के लिए देखिएगा कि वाई स्क्वायर अपॉन में ये देखिएगा और नीचे देखिएगा कि कितना आएगा ये, तो ये देखिएगा वन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव किसी का स्क्वायर रूट थोड़ी ना, चेक कर लो किसी का है तो काम हो जाए अपना भी आसान। तो पहला तो जाएगा कितना थ्री टाइम्स, थ्री टाइम्स गया तो यहाँ पे नाइन वन टू फाइव और यहाँ से यहाँ से सिक्स आएगा और सिक्स से क्योंकि थ्री थ्री सिक्स आ गया। अब आगे देखिएगा कितना आप ऐड कर सकते हो इसमें फाइव लाने के लिए, तो फाइव तो यहाँ से फाइव एक ही तरीके से आ सकता है आपका, तो ट्वेंटी फाइव आ सकता है और यहाँ पे ये आएगा थर्टी टू, ये नाइन वन, तो ये आगे का आपको ही करना पड़ेगा भाई। यहाँ से क्या होगा इसका हमें देखिएगा नीचे फोर था और नीचे स्क्वायर रूट है, अब यहाँ से y का लेंथ क्या आएगा अंडर रूट में वन ट्वेंटी अपॉन में क्या आएगा फोर आएगा, ठीक है। यही अपने पास क्या होंगे आंसर होंगे, ठीक है आगे का। तो अब अपने पास देखिएगा आगे क्या है, अब आगे अपने पास है फिफ्थ वाला क्वेश्चन है। फिफ्थ वाले क्वेश्चन को हम करते हैं, क्या है एक क्या है अपने पास रोड है जिसकी लेंथ है वो फाइव सेंटीमीटर है, जो अपने एक एग्जांपल सोल्व किया था उसी के जैसे ही है। और ये देखिएगा कि by twelve centimetre moving with the end always lie touch on the coordinate axis, यानी कि एक्स एक्सिस को टच करता है, वाई एक्सिस को टच करता है। और इसके बाद में determine the equation of the location of the point P, यानी लोकस पॉइंट का अपने को Equation फाइंड आउट करना है जो लास्ट टाइम हमने जो किया था, ठीक है। On the point road which is the three centimetre from the end in the contact with x axis, जैसे वो एक्स एक्सिस पे क्या कर रही है टच कर रही है, तो वहां से वो थ्री सेंटीमीटर पे पॉइंट है, ठीक है। जिसको ए हमें लास्ट टाइम उसको भी पी पॉइंट बोला था, अब भी पी पॉइंट ही बोलेंगे, ठीक है। अब चलते हैं आगे, तो पहले इसका डायग्राम क्लियर कर लेते हैं। ये अपने पास एक लाइन होगी, ये रोड है और इसके यहाँ पे ये एक्सिस पे कट कर रही है यानी टच कर रही है, और यहाँ पे वाई एक्सिस पे टच कर रही है। और यहाँ पे देखिएगा इस वाले क्वेश्चन में ये टोटल है अपने पास, देखिएगा कि टोटल है ये है टोटल अपने पास और यहाँ तक है ये। इसी से काम करते हैं ना अपना। ये किस काम के लिए है भाई? ये ये ट्वेंटी सेंटीमीटर है अपना, ट्वेंटी मीटर होगा आई थिंक, हाँ ट्वेंटी सेंटीमीटर ही है ये है। अब देखिएगा कि इसमें ये अपने पास एक पॉइंट यहाँ पे टच कर रही है, ये अपने पास लाइन होगी जो कि ए बी लाइन होगी, और इसने एक पॉइंट पी बोला है जो कि लोकस पॉइंट है इसका, x comma y, x comma y है, ठीक है। अब देखिएगा कि इसमें अपने को एक एंड पॉइंट है जो कि एक्सिस से ये पॉइंट कितनी दूरी पे है, थ्री सेंटीमीटर पे है। ये ये जो डिस्टेंस है ना यहाँ से, अब ये ऊपर जो बच गई वो कितनी बची, नाइन बच गई ना इसको, क्योंकि थ्री ट्वेल्व में से थ्री चला जाएगा तो नाइन सेंटीमीटर है। अब यहाँ से वही ट्रायंगल बनाने हैं अपने को, वो क्या बनाने हैं यहाँ से देख लीजिएगा। अब यहाँ से एक परपेंडिकुलर ऐसे डालेंगे हम और एक परपेंडिकुलर ऐसे डालेंगे, हो गई बात, ठीक है। अब देखो मैं इसको आपको डायरेक्ट ही करा देता हूँ, पूरा फॉर्मेशन मैंने लास्ट क्वेश्चन में कर दिया था आपको। तो यहाँ से पहले हम दो देखिएगा कि यहाँ पे अपने पास गिवन है वो आप लिख लेना यहाँ से, ठीक है। अब देखिएगा कि मैं डायरेक्ट यहाँ पे देखिए दोनों ट्राइंगल्स के बीच में डिस्कशन करूँगा। यहाँ से डी आएगा, यहाँ पे सी आएगा, ये same to same ditto question है, एक ही लाइन के एंगल क्या होते हैं, बराबर होते हैं, इसलिए ये एंगल और ये एंगल बराबर है। अब वही कोस थीटा साइन थीटा का कंपोनेंट लाएंगे और यहाँ से देखिएगा कि यहाँ से अपने को इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट है तो ये तो वाई आया और ये कितना है, एक्स आया, ठीक है, ये एक्स है और ये वाई है। तो इसको देखेंगे तो यहाँ पे देखिएगा कि क्या आने वाला है। अब यहाँ से एंगल क्या है, थीटा है, तो एंगल थीटा है तो यहाँ पे इसमें और इसमें रिलेशन देखेंगे तो क्या आएगा, नीचे वाले में तो कोस थीटा का रिलेशन आएगा, वो कोस थीटा नहीं आएगा, साइन थीटा आएगा, ठीक। ये अपने पास ये वाली डिस्टेंस तो कितनी है भाई, वाई है, और ये वाली डिस्टेंस कितनी है, एक्स है, ठीक है। अब यहाँ से क्या करना है, इस वाले ट्राइंगल में हम किसका देखेंगे, ये वाई है तो ये क्या है, परपेंडिकुलर है, और ये अपने पास क्या हाइपोटेनियस है, तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस में क्या रिलेशन होता है, वो होता है साइन थीटा का, और ये अपने पास वाई अपॉन में थ्री, ठीक है। अब ऊपर वाले में देख लेंगे भाई इसी तरीके से वो क्या आएगा, कोस थीटा आएगा। अब कोस थीटा आएगा तो यहाँ का बेस तो कितना है, एक्स है, और हाइपोटेनियस कितना है, नाइन है। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत? तो यहाँ से इन दोनों को देखिएगा, कोस और साइन स्क्वायर में हम एक आइडेंटिटी जानते हैं, इन दोनों का स्क्वायर करके ऐड कर देंगे तो अपना काम हो जाएगा। तो क्या करेंगे कि हम स्क्वायरिंग कर देंगे, तो कोस स्क्वायर और साइन स्क्वायर थीटा क्या आएगा, इक्वल टू वन आएगा। और देखिएगा कि साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू तो कितनी है, एक्स अपॉन में नाइन का होल स्क्वायर प्लस, और यहाँ से देखिएगा कि ये भी एक Ellipse का ही आया है जो अपनों ने एग्जाम्पल सोल्व किया था ना उसी की बेस पे, और ये वाई बाई थ्री है जो कि स्क्वायर है इक्वल टू वन है। और यहाँ से सोल्व करोगे तो x square by nine plus का वाई स्क्वायर, ये तो एट, ये कितना आएगा यहाँ पे एटी वन आएगा, और ये कितना आएगा नाइन इक्वल टू वन, और यही अपने पास क्या होंगे आंसर होंगे। बट मैंने देखिए सारा प्रोसेस एग्जाम्पल्स में आपको करवा दिया था, इसलिए वहाँ पे भी आप समझ गए होंगे I hope. तो ये है, तो ये डायरेक्ट है, यहाँ से थ्योरी आप लिख भी सकते हो। चलिएगा आप आगे चलते हैं। अब देखिएगा कि हम अपने सिक्स नंबर के क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। इसमें क्या बोला हुआ है देखिएगा कि अपने को क्या करना है कि finding the area of triangle formed by the lines joining the vertex of the parabola to the end of the its latus rectum, है ना, कि इसके जो एंड होंगी जो दो, दोनों लाइनें वो कहाँ पे लाइन एंड होंगी, वो अपने लेटस रेक्टम पे एंड होगी। देखिएगा कि डायग्राम कैसे हम ड्रॉ करेंगे वो बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और यहाँ से अब की बात देखिए Parabola कौन सा है वो देखिए डिसाइड कर लीजिए। Parabola की Equation अपने को दी हुई है x equal to twelve y, ठीक है, वो कैसी दी हुई है ये देखिएगा कि यहाँ पे एक्स स्क्वायर में है, एक्स स्क्वायर में होते ही अपना जो Parabola है वो किस में ओपन होता है, जो Parabola होगा वो वाई एक्सिस के अलोंग होगा ओपन। और यहाँ से देखिएगा कि वाई जो यहाँ पे वाई का जो कोएफिशिएंट है वो पॉजिटिव है, इसका मतलब अपवर्ड Parabola, अपवर्ड Parabola हुआ तो हमें यहाँ पे अपवर्ड Parabola ड्रॉ करने की ज़रूरत है, तो उसको ड्रॉ करो। तो यहाँ से अपवर्ड Parabola ऐसे बना, ठीक है। अब Parabola बना तो अब यहाँ से ये जो Parabola गिवन है इससे हमें क्या-क्या चीज़ें आने वाली है वो इनसे क्या पूछते हैं भाई। तो यहाँ से सॉल्यूशन में, क्योंकि सारा काम जो है ना वो यहाँ पे ए पे डिपेंडेंट काम है, तो गिवन क्या अपने को गिवन है जो कि क्या है x square equal to twelve y है, ठीक है। तो ये गिवन है, तो ये Equation फर्स्ट हो गई अपने पास, जिसको हम जनरल जो हाइपर जो Parabola होगा उसके साथ क्या कराएंगे कम, कंपैरिजन कराएंगे। तो देखिएगा कि Equation, Equation first comparing with कंपेयर किसके साथ करेंगे, x square equal to four a y के साथ। तो देन क्या करेंगे, तो अपने पास कंपेयर कराते ही देखिएगा कि फोर, तो four a equal to twelve और यहाँ से ए इक्वल टू थ्री। अब देखिएगा कि हम आसानी से इसके क्या देंगे, Focus के कोऑर्डिनेट्स दे देंगे और Focus के coordinates F equal to zero comma three आने वाले हैं। अब यहाँ से देखिएगा कि इसका जो लेटस रेक्टम जो हमें बोला हुआ है वो ये है, ठीक है। अब यहाँ से अपने को देखिएगा कि इसके जो Vertex हैं ट्राइंगल के वो यहाँ से जा रहे हैं, जो कि एंड किसके ऊपर हो रहे हैं, लेटस रेक्टम पे हो रहे हैं। अब इसके देखिएगा कि ये ट्राइंगल बन गया, तो अब इसके यहाँ पे ये जो कोऑर्डिनेट्स हैं ये भी तो हमें पता होना चाहिए ना कि ये कैसे निकालें भाई। ये सारी जो कहानी है वो इसी Parabola से अपने पास आने वाली है। कैसे आएंगे, एक चीज़ इसने लेटस रेक्टम दिया हुआ है, वो कैसे निकालते हैं भाई, इसका लेटस रेक्टम का फॉर्मूला क्या होगा, जो यहाँ से इसकी लेंथ होती है वो क्या होती है, लेंथ ऑफ की लेंथ ऑफ क्या है कि लेटस रेक्टम, लेंथ ऑफ यहाँ से लेटस रेक्टम रेक्टम इस कितना है, वो अपने पास कितना आएगा यहाँ से, वो है अपने पास टू ए होता है ना यहाँ पे, तो ए की वैल्यू कितनी है यहाँ पे ट्वेल्व है, तो ये आ गया ट्वेल्व है, यानी ए की वैल्यू कितनी है, हाँ थ्री है, तो यहाँ पे देखिएगा कि थ्री होते ही ये सिक्स आई, ठीक है। तो ये जो टोटल डिस्टेंस है अपने पास यहाँ तक, ओहो यहाँ पे फोर ए होता है ना इसका फॉर्मूला भाई, टू ए कैसे हो रहा है, इसका फॉर्मूला होता है फोर ए, और यहाँ से देखिएगा कि फोर इंटू ए, ए कितना है थ्री, तो ये कितना आया अपने पास ट्वेल्व। यहाँ से ट्वेल्व आते ही क्या करेंगे कि यहाँ पे टोटल लेंथ ये ट्वेल्व है और सिमेट्री होने की वजह से ये टू पार्ट्स में डिवाइड होगी, ये सिक्स है और यहाँ पे ये वाली लेंथ भी सिक्स है। अब जैसे इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स देखेंगे तो देखिएगा कि एक्स के कोऑर्डिनेट माइनस है, क्योंकि कोऑर्डिनेट देखना बट डिस्टेंस है, लेकिन कोऑर्डिनेट देखिएगा इधर माइनस सिक्स है और यहाँ पे कितना आएगा थ्री, ये आएगा, और यहाँ पे कितना आएगा सिक्स आएगा, और ये कितना आएगा थ्री आने वाला है। यहाँ पे क्लियर है आपको। अब जैसे आपको ये चीज़ें क्लियर हुई तो क्या करने वाले हैं हम, यहाँ पे इसको नेमिंग कर देंगे, यहाँ पे ए आ जाएगा, यहाँ पे बी आ जाएगा। यहाँ पे ए और बी आते ही देखिएगा कि अपने पास ट्राइंगल बन के तैयार है, ट्राइंगल बन के तैयार है तो Area निकाल लेंगे। तो यहाँ से देखिएगा कि, कि वी हैव अपने पास ट्राइंगल क्या आ गया बाय डायग्राम, We have triangle कौन सा आ गया, A O B by diagram, by diagram. Then देखिएगा कि ए कोऑर्डिनेट्स अपने पास कितने हैं, यहाँ पे माइनस का सिक्स कोमा थ्री है, बी कोमा है वो सिक्स कोमा थ्री है, और एंड और यहाँ पे देखिएगा कि ओ पॉइंट कौन सा है, जीरो कोमा जीरो है। तो Area का फॉर्मूला यहाँ पे लगाएंगे। Then क्या करेंगे, then area, area of triangle A O B और वन बाई टू, यहाँ से फॉर्मूला क्या होगा, भूल गएगा Area का, तो यहाँ से एक्स आएगा और यहाँ से आएगा वाई टू माइनस का वाई वन, और यहाँ पे आएगा एक्स टू, यहाँ पे आएगा वाई थ्री और यहाँ पे आएगा Y one, Y one plus का यहाँ पे एक्स थ्री आएगा और यहाँ से क्या आएगा वाई वन माइनस का वाई टू, ये एब्सोल्यूट में। अब देखिएगा कि इसको सोल्व कराते जाइए, एक्स वन पहला कोऑर्डिनेट ए, इसको देखो, इसको देखते माइनस का सिक्स, यहाँ पे वाई पे देखिएगा यहाँ पे आएगा थ्री, यहाँ पे कितना है वाई टू तो थ्री और आगे कितना है माइनस जीरो प्लस का वाई टू कितना है, वाई टू है सिक्स, और आगे देखिएगा कि वाई थ्री जीरो है माइनस थ्री है, और आगे देखिएगा कि एक्स थ्री जीरो है और ये सारा कंप्लीट ही जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से आगे जैसे आप सोल्व करोगे अंदर देखिएगा कि वन बाई टू एब्सोल्यूट में एटीन माइनस एटीन आएगा और टोटल करके बाहर जो आएगा वो one by two thirty six आएगा, जो कि इक्वल होगा किसके, एटीन सेंटीम, एटीन कितना है एटीन, वैसे तो कुछ अपने को मीट कुछ तो दिया नहीं है ना मीटर वीटर, तो, तो यूनिट स्क्वायर आ जाएगा भाई। ये अपने पास क्या हो गया, area of triangle A O B ये। तो यहाँ से आपको क्लियर होगा कि पूरा Area अपनों ने निकाल लिया। चलिए अब आगे चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेवन पे। सेवन क्या है, देखिएगा कि एक क्या है, एक ही मैन है जो कि रनिंग कर रहा है रेस कोर्स पे, noted that the sum of the distance from the two flag post, यानी कि दो फ्लैग पोस्ट हैं जहाँ से सम कितना है उसका ऑलवेज टेन है, ठीक है, वहाँ से। और then the distance from between the two flags, यानी टू फ्लैग्स के बीच बिटवीन जो डिस्टेंस है वो है एट। तो अब उसको क्या करना है कि फाइंडिंग the जो जहाँ पे वो दौड़ रहा है ना उसका ट्रैक का अपने को Equation फाइंड आउट करना है। देखिएगा कि जो हम दौड़ लगाते हैं वो वाला जो ट्रैक होता है ना वो Ellipse का जैसे होता है, इसके तो सम दिया हुआ है ना, इस बात से भी आपको समझना चाहिए सम दिया हुआ है। तो जनरल जो डेफिनेशन होती है वो क्या होती है आपकी Ellipse की, कहेंगे अपने पास दो फिक्स पॉइंट होते हैं जहाँ से हम एक Ellipse के ऊपर कोई पॉइंट लेते हैं, वहाँ से उन दोनों डिस्टेंस का सम करते हैं तो वो कितना आता है, कांस्टेंट आता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, Parabola. वो इसकी एक जनरल डेफिनेशन है, उससे भी हमें आइडिया हो जाना चाहिए कि यहाँ पे क्या आने वाला है, Ellipse का शेप आने वाला है, ठीक है। तो पहले हम Ellipse बनाते हैं और ट्रैक को देखते हैं। इस प्रकार का अपना कोई Ellipse होगा जिसमें देखिएगा आपके लिए क्या आने वाला है ये। अब थोड़ा सा एक्स एक्सिस तो ये आएगा अपने पास और इसके ऐसे वो घूम रहा होगा शायद, है ना, शायद क्या ऐसे घूमेगा। और यहाँ से देखिएगा कि इसने दो फ्लैग दिए हुए हैं और हम डेफिनेशन में उन दो जो फ्लैग होते हैं ना उन फिक्स पॉइंट को क्या देते हैं, एफ टू और एफ वन Focus नेम देते हैं। अब जहाँ से इस ट्रैक के ऊपर अपने को एक पर्सन है जो कि घूम रहा है, भाई कहीं पे भी घूम सकता है, उसको आज़ादी है यहाँ पे घूमने की, ठीक है, वो यहाँ से घूम रहा है तो हम उसकी देखिएगा कि ये वाली डिस्टेंस देखेंगे दोनों फ्लैग से, भाई ये वाली डिस्टेंस है एक तो उसकी और एक है ये वाली डिस्टेंस। अब इन दोनों का जो सम है उसने कितना दे रखा अपने को, टेन दिया हुआ है, तो यहाँ पे पॉइंट पी आ गया और ये पॉइंट पी आ गया, ठीक है। अब दूसरी क्या है अपने पास इन दोनों फ्लैग्स के बीच की, तो यहाँ से देखिएगा कि ये दोनों फ्लैग्स के बीच की जो डिस्टेंस होती है ना, जनरली जब हम फॉर्मूला डिराइव, जब इसकी जनरल फॉर्म जब पढ़ते थे तो वहाँ पे ये दोनों क्या होते थे, Center हो, इसके क्या होता थी, फोसाई होती थी, और उनके बीच की जो डिस्टेंस होती थी वो क्या होती, सी और माइनस सी होती थी, इसलिए ये जो डिस्टेंस है वो टू सी है, ये कितनी होगी, टू सी होगी। और यहाँ पे इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट जो जनरली हम देखते थे सी और यहाँ पे आता माइनस सी कोमा जीरो, तो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस आ गई। अब अपने को इस ट्रैक का Equation फाइंड आउट करना है, तो ये ट्रैक Ellipse का जैसा है, तो इसमें अपने को ए निकालना होगा और बी निकालना होगा, वो दोनों निकल के आ जाएंगे तो हम क्या कर लेंगे, अपना पूरा कंप्लीट इसका आंसर आ जाएगा। तो देखिए गिवन क्या है अपने पास, तो अपने पास देखिएगा कि गिवन तो एक चीज़ है कि देखिएगा sum of distance from, from the two flags, two flag post from main वो कितना दिया हुआ है, ऑलवेज है वो टेन, यहाँ से टेन मीटर है। तो इसका मतलब यदि हम ज्योमेट्रिकली जाएंगे तो इसका मतलब अपने पास क्या आया कि टू यदि F one plus P F two का सम कितना है भाई, टेन है। यहाँ तक तो क्लियर हो गया इससे। अब सेकंड जो लाइन है, इनके बीच की जो डिस्टेंस है अपने पास वो क्या है कि, कि डिस्टेंस बिटवीन बोथ फ्लैग्स, इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो कितनी है फ्लैग्स के बीच की, वो अपने पास होती है टू सी, जनरली होती है वो टू सी, और अपने को यहाँ पे गिवन कितनी है भाई, एट मीटर। तो ये अब सी कितना आया आपके पास में, फोर, सी आ गया फोर। अब Ellipse में आप जानते होंगे कि सी की जो फॉर्म आती है वो क्या होता है, जो इनके बीच का रिलेशन आता है ए और बी के बीच में वो क्या होता है, तो वो अपने पास यहाँ पे क्या आता है, सी इक्वल टू क्या होता है अपने पास, सी स्क्वायर इक्वल टू होता है ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, ये वाला रिलेशन यहाँ पे आता है। तो यहाँ से एक तो ये रिलेशन यूज़ करना पड़ेगा, एक यहाँ पे हम ये भी जानते हैं कि देखिएगा कि ये जो दो-, दोनों की ये डिस्टेंस आई है, जनरल जब डेफिनेशन जब हम लिखते हैं तो वो इसकी ये दो आती है, ये दो वाली वो किसके इक्वल होती है, टू ए के इक्वल होती है, जो इसकी जो माइनर जो Major Axis होगी ना उसकी लेंथ के बराबर, ठीक है। तो अब यहाँ पे एक पॉइंट और लिखना पड़ेगा कि यहाँ पे देखिएगा कि डिस्टेंस कि हम क्या जानते हैं कि we know that sum of sum of distance sum of distance of point point P जो x कोमा वाई है, P comma x, P comma x Y है, वो कितना होगा अपने पास, the sum of the distance of the point from, यहाँ से फ्रॉम कौन से हैं, वो both fix points, both fix points is equal to, is equal to length of, length of major Major Axis, जो कि लेंथ होगी किसकी, Major Axis की। जैसे ये Major Axis की लेंथ होती है तो यहाँ पे अपने पास जो ये रिलेशन दिया हुआ था कि P F one plus P F two equal to ten, वो क्या होता है टू ए हो जाएगा ये वाली डिस्टेंस तो ए, और यहाँ से ए इक्वल टू कितना आ जाएगा आपके सामने फाइव, ठीक है, यहाँ से। और अपने पास देखिएगा कि एक रिलेशन है C square equal to A square minus का बी। अब यहाँ से सी की वैल्यू तो अपने पास फोर थी तो टू स्क्वायर कर दो, और यहाँ से ए की वैल्यू ऊपर से पुट कर दो तो फाइव का स्क्वायर माइनस का बी कर दो। तो यहाँ से आपको कुछ दिक्कत तो नहीं हो रही ना, दिक्कत नहीं हो रही तो चलिए आगे चलते हैं। तो यहाँ से देखिए कितना आया आपके लिए, तो बी चाहिए तो बी चाहिए तो आपको देखिएगा कि यहाँ पे ट्वेंटी फाइव में से क्या कर दो, सिक्सटीन को हटा दो, तो यहाँ से बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी आएगी आपके पास नाइन। अब आपके पास ए बी है और बी भी है तो हम क्या कर सकते हैं, ट्रैकिंग Equation लिख सकते हैं। तो जो अपना जो ट्रैक है वो Ellipse की जैसे है, ठीक है। तो जो अपने पास ये ए और बी आ गया तो, तो क्या होगा, चूंकि द रनिंग ट्रैक इज, जो रनिंग ट्रैक होगा वो क्या है, running track is like as ellipse, then general equation, general equation, equation of, of this, तो इसकी जो जनरल Equation होगी वो एक्स स्क्वायर अपॉन में ए होगी और वाई अपॉन में बी होगी इक्वल टू वन। अब यहाँ से क्या करेंगे हम, ए और बी की वैल्यू पुट करा देंगे तो अपने पास क्या आएगी, ए स्क्वायर तो ए की वैल्यू थी तो ये तो हो गया ट्वेंटी फाइव प्लस आगे देखिएगा बी स्क्वायर कितना हो गया नाइन और इक्वल टू वन, और यही अपने क्या थे आंसर है। तो यहाँ तक तो आपको क्लियर हो गया होगा आई होप। तो कुछ भी नहीं है भाई, देखिए रनिंग ट्रैक है, जिस प्रकार से हम दौड़ते हैं रोज़ दौड़ते रहते हैं, वो एक रनिंग ट्रैक था जिस पे एक धावक दौड़ रहा था, बस उसी के लिए हमने इतना प्रयास किया कि उसका कुछ Equation निकाला जिसके ऊपर वो दौड़ रहा था, ठीक है। तो वो Ellipse के ऊपर दौड़ रहा था इतने दिन, उसको पता नहीं था, आज बता दिया हमने कि भाई तू किसके ऊपर दौड़ता है, ठीक है। देखिएगा कि हम अपने एट नंबर के क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। देखिएगा क्या है अपना question, the equilateral triangle is inscribed, किसमें करते हैं, इन दी Parabola, यानी कि इसको बनाते हैं। कहने का मतलब है हम Parabola के अंदर बनाते हैं, जिसके क्या होते हैं, one vertex is the at the vertex of the parabola, जिसका एक Vertex होगा वो अपने इस Parabola के Vertex पे आएगा। तो यहाँ से क्या है कि finding the length of the side of triangle, अपने को क्या करना है, इस, इस ट्राइंगल की क्या है साइड मिल प्राप्त करनी है, ठीक है। तो यहाँ से देखिएगा कि क्या है अपने पास, पहले तो ये Parabola देख लीजिए, अपना जाना पहचाना सा है, कौन सा Parabola है, इसका आइडिया आपको हो जाना चाहिए।
कि फोर ए एक्स है। तो यहाँ से जाना पहचाना अपना Parabola है, तो ये कौन सा Parabola है यहाँ पे देखिएगा कि अब इसमें देखिए वाई स्क्वायर में अपनी Equation है और यहाँ पे देखेंगे तो सिमेट्री किसके अलोंग आएगी, एक्स एक्सिस के अलोंग आएगी। और ये देखिएगा कि इसका जो कोफिशिएंट है वो भी क्या है, पॉजिटिव है, इसका मतलब पॉजिटिव एक्सिस की तरफ ओपन होगा। क्लियर है आपको बातें? तो देखिएगा तो यहाँ से अब अपने पास क्या होगा, तो अब हम डायग्राम बनाते हैं इसका Parabola का। भाई Parabola ये है अपने पास ये, अब यहाँ से Parabola के ड्रॉ करना अपने को, तो ये सब ये अपना क्या हुआ, यहाँ पे Parabola आया। तो Parabola के बाद में देखिएगा अब अपने को क्या करना है, यहाँ से अपने को क्या करना है, एक इसके अंदर अपने को एक ट्राई इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाना है, ठीक है, इक्विलेटरल ट्रायंगल, और जिसका एक Vertex अपने पास इसका जो Parabola का Vertex है उस पर क्या है वो होगा। तो यहाँ से एक Vertex जीरो कॉमा ये होगा, जो कि Vertex सपोज that ए हो गया अपने पास, इसको पॉइंट ए दे दिया। अब इसके अंदर ही अपने को क्या करना है, एक को क्या करना है, इसके अंदर ही अपने को क्या है, एक ड्रॉ करना अपना ट्रायंगल। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल ये आया और यहाँ से ये आ गया, ठीक है, इक्विलेटरल ट्रायंगल आ गया। अब जैसे ही यहाँ पे अपने पास कुछ भी आइडिया नहीं है, बस अपने पास यहाँ पे जहाँ पे भी ये कटा है उसको हमने क्या दे दिया, एक तो ए नाम दे दिया, एक अपनों ने क्या दे दिया, बी नाम दे दिया, ठीक है। यहाँ पर तो जैसे ही हमने यहाँ पे दिया तो क्या आने वाला है, जैसे अब इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स आपको नहीं पता है क्या होंगे, इस पॉइंट के भी आपको पता है कुछ कोऑर्डिनेट्स का कुछ पता नहीं है, बस अपने पास अभी तक तो क्या है अपना एक ट्रायंगल ए ओ ए बी आया है, ठीक है। जो भी अपने ने किया है वो लिखते हैं। तो, तो देखिए क्या करते हैं सॉल्यूशन में, और एक तो क्या दिया हुआ है कि गिवन क्या है अपने पास, पहले तो एक जनरल Parabola Equation है अपने पास, जनरल Parabola, Parabola Equation, ठीक है, जनरल Parabola Equation है। तो क्या करेंगे, वो क्या है अपने पास y square equal to four a x है। यहाँ तक कि क्लियर आपको बातें। अब यहाँ से क्या करना है अपने को, ये दिया हुआ है, अब अपने को अंदर अपने क्या करना है, एक जो अपने ट्रायंगल का Vertex है वो है क्या, Parabola का Vertex. एक बात अपने को ये दिया हुआ है कि, कि one vertex of triangle A O B is क्या है, parabola vertex, is parabola vertex.
जो कि Parabola एक Vertex है। तो अब जो कि क्या होगा अपने पास, विच ओ होगा, ओ होगा जो कि जीरो कॉमा जीरो होगा, ठीक है, जीरो कॉमा जीरो है। अब अपने को नीड है अपने पास ए और बी को फाइंड आउट करने की, तो यहाँ से अपने को चाहिए we need to coordinate of A and B point of triangle. ये अपने पास जो ट्राइंगल है उसके क्या है, ए और बी के कोऑर्डिनेट चाहिए। तो अपने पास ये देखिएगा कि ए बी लाइन है वो एक्सिस को कहाँ पे कट कर रही है, वो कट करेगी एक पॉइंट सी के ऊपर, ये ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ पे कि according to diagram, according to diagram क्या होगा, यहाँ पे ए बी जो लाइन है, A B line cuts the x axis at, कहाँ पे कट कर रही है, वो कट कर रही है सी के ऊपर, यहाँ पे सी पे कट कर रही है, यहाँ तक क्लियर आपको। तो सी पे कट कर रही है, तो then अब अपने पास क्या होगा, then ओ सी क्या होगी यहाँ पे, तो then O C is, then अपनों ने लेट कर लिया भाई जो ओ सी की लेंथ है, let O C equal to K यहाँ पे, ठीक है। Then C point, C point coordinates, C point coordinates क्या होंगे अपने पास, वो होंगे सी और यहाँ पे के कॉमा जीरो। तो यहाँ से ये जो डिस्टेंस है वो के है, तो यहाँ तक ये क्या आएगी, के कॉमा जीरो आएगी। अब अपने पास देखिएगा कि ये जो ए बी पॉइंट है इसके कोऑर्डिनेट्स क्या आने वाले हैं। देखिएगा कि इसको हम लेट करेंगे, अपने पास एक्स तो है कितना के, वाई अपने पास लेट कर लिया वाई का वाई। इसी प्रकार यदि आप बी को मानोगे तो के आएगा, और इसको भी आप क्या ले सकते हो, वाई ले सकते हो, कुछ पता नहीं है ना कौन सा पॉइंट है यहाँ पे, है ना। तो इसको भी हमने क्या कर लिया, वाई वाई ले लिया। तो या तो इसको वाई वन ले लीजिएगा आप, वाई ठीक है यहाँ पे, क्योंकि इसमें वाई में सिमेट्री आएगी तो ये वाई और ये नेगेटिव वाई आएगा यहाँ पे। हाँ यहाँ पे क्या आएगा, नेगेटिव वाई आने वाला है। तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स यहाँ से वाई नेगेटिव आएगा, ठीक है। अब देखिएगा कि क्या आने वाला है। तो अब यहाँ पे पॉइंट आ गए ए और बी। पहले हम ए पॉइंट को निकालने का कष्ट करेंगे, कैसे क्या आता है। तो अब करेंगे हम कि यहाँ पे कि पॉइंट देखिएगा कि पॉइंट ए कौन सा है कि K comma Y lies on the parabola, यहाँ पे Parabola पे क्या कर रहा है, लाइज कर रहा है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, y equal to four a x. अब यहाँ से देखिएगा कि आपके सामने y तो अपना y है और फोर ए और इंटू यहाँ पे k, x की वैल्यू कितनी है, k है। तो आप क्या करोगे, y की वैल्यू क्या आएगी, प्लस माइनस का क्या आने वाली है यहाँ से कि फोर अंडर रूट के। अब जैसे इसको आप सोल्व करोगे तो यहाँ पे आएगा प्लस माइनस का टू अंडर रूट ए के। अब देखिएगा कि एक y की वैल्यू अपने पास क्या आने वाली है कि यहाँ पे एक y तो अपने पास टू अंडर रूट के आने वाला है और यहाँ से और एक वैल्यू क्या आने वाली है, माइनस का टू अंडर रूट ए के आने वाली है। ठीक है, यहाँ पे अब यहाँ से आप ये भी कर सकते हो कि एक ही अपने पास देखिएगा y है, माइनस वाई को हमने क्या ले सकते हैं यहाँ पे, ए वाई तो वो आ गया और माइनस वाई लिया था वहाँ पे। तो ये देखिएगा कि यहाँ पे अपने पास देखिए y को y minus नहीं आएगा, ओनली ये जो डिस इसके कोऑर्डिनेट्स भी इक्वल टू वाई आएंगे, बट ये सिमेट्री होने की वजह से क्या आएगा, यहाँ पे y की वैल्यू एक तो नेगेटिव में आएगी, एक पॉजिटिव में आएगी। ठीक है, तो यहाँ से ऊपर वाला डिसीजन कर देगा, नीचे वाला नीचे वाले का डिसीजन कर देगा कि y negative आएगा नीचे, तो इसकी वैल्यू ये आ जाएगी यहाँ से। तो यहाँ से देखिएगा कि y की दो वैल्यूज आएंगी, तो यहाँ से then अपने पास क्या आएंगी कि then ए पॉइंट आपके पास में क्या आने वाला है कि ए पॉइंट आएगा k और यहाँ पे अंडर रूट में टू ए के, और नीचे वाले का देखिएगा कि एंड जो बी पॉइंट आएगा वो क्या आएगा, सिमेट्री से के कॉमा नीचे भी वाई आएगा, तो यहाँ से क्या आएगा टू अंडर रूट ए के ये। तो यहाँ पे ए बी पॉइंट आपको मिल गया, यहाँ से यहाँ तक क्लियर आपको। तो यहाँ से ए और बी आपको पॉइंट मिल चुके हैं। अब इक्विलेटरल ट्राइंगल के की कंडीशन को सोल्व करते हुए अपने को के की वैल्यू चाहिए, वो कैसे निकालेंगे, वो बड़ा क्वेश्चन है अपने लिए। वो कैसे निकालेंगे, क्योंकि यहाँ वाली ये डिस्टेंस यानी कि सभी डिस्टेंस आपस में क्या है, इक्वल है, तो ये वाली डिस्टेंस इसके क्या होगी, इक्वल होगी, यानी कि सारी जो लेंथ होगी ये सारी भुजाएं आपस में क्या इक्वल है। कोई भी दो उठा लो, उनको इक्वेट कर दो और के की वैल्यू फाइंड आउट कर लो। ठीक है, तो देखते हैं अब आगे क्या करते हैं कि then अब देखिएगा कि देखिएगा कि क्या करेंगे, फोर हम क्या क्या करना फाइंड करना चाह रहे हैं के, तो we want to we want to find the k value.
हम क्या करना चाह रहे हैं, के वैल्यू को फाइंड आउट करना चाह रहे हैं। तो के वैल्यू को फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे हम, ए ओ का स्क्वायर इक्वल टू, पहले तो ये डिस्ट पहले स्क्वायर नहीं करेंगे, पहले हम क्या करते हैं, ए ओ की डिस्टेंस है वो ए बी के इक्वल होती है और जो इसका स्क्वायर होगा, यदि यदि ये बराबर है तो इनका स्क्वायर भी क्या होगा, बराबर होगा, डिस्टेंस है इसलिए, ठीक है। अब ए ओ तो क्या आएगा आपका, ए ओ तो यहाँ से जैसे डिस्टेंस करोगे तो के स्क्वायर प्लस का क्या आने वाला है, फोर ए के आने वाला है इक्वल में। यदि आप उस वाले का यहाँ से इस ये जो डिस्टेंस करोगे, ये वाली क्या आने वाली है, ये वाई और वाई है तो टू वाई आएगा, और वाई का जो यहाँ से डिस्टेंस निकालोगे तो के से तो के चला जाएगा, और यहाँ पे देखिएगा कि वाई में से वाई जाएगा, तो यहाँ पे इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या आ गए अपने पास। अब देखिएगा कि इस पॉइंट के क्या अपने पास कोऑर्डिनेट्स थे, वो हो गए अपने पास अंडर रूट में टू ए के, ठीक है। और यहाँ से इस पॉइंट के क्या आ गए, के और प्लस में अंडर रूट ए के, ये तो ये अपने पास ये आ गया। अब इनके बीच में ए बी का डिस्टेंस अपने को निकालना है, और यहाँ से तो के से तो के चला जाएगा डायरेक्ट। अब यहाँ पे डिस्टेंस फॉर्मूला लगाएंगे तो यहाँ से क्या आएगा, तो यहाँ से ए बी की जो डिस्टेंस आएगी वो आएगी अपने पास सिक्सटीन ए के, सिक्सटीन ए के आएगी। तो जैसे आप देखिएगा कि इधर इसको लेके आओगे तो के स्क्वायर और इधर कितना आएगा, ट्वेल्व है ए के, ट्वेल्व है ए के। अब ट्वेल्व ए के आते ही यहाँ पे के आएगा, के माइनस का ट्वेल्व है ए इक्वल टू जीरो। और यहाँ से देखिएगा आपके पास में के की दो चॉइसें हैं। अब देखिएगा कि आप के इक्वल टू जीरो तो ले नहीं सकते, यदि के इक्वल टू जीरो आ गया तो ये पॉइंट तो भाई यहीं पे आ गया, अब यहीं पे आते तो सारा ट्रायंगल ही खत्म हो गया, तो नहीं चाहिए ये तो, ये तो क्रॉस है भाई, ये तो नहीं लेंगे। और यहाँ से क्या लेंगे, के इक्वल टू ट्वेल्व ए लेंगे, ट्वेल्व ए लेंगे। तो अब अपने पास के की वैल्यू यहाँ पे इन पॉइंट्स में रखेंगे और ए बी से क्या निकाल लेंगे, इसकी डिस्टेंस निकाल लेंगे, तो वो अपने पास क्या आ जाएगा, पूरा का पूरा अपना पूरे का पूरा क्या आएगा, यहाँ से डिस्टेंस आ जाएगी उसकी। यहाँ तक क्लियर है आपको। तो यहाँ से ए बी, तो यहाँ से देखिएगा कि ये वाली डिस्टेंस अपने को निकालनी है तो कर लेंगे यहाँ से, चलिएगा। तो अब आप आगे क्या करने वाले हैं, अब हम निकालने वाले ए बी डिस्टेंस। तो देखिएगा कि हम क्या करेंगे, एक यहाँ पे क्या है कि A B is side of equilateral triangle, ठीक है, ए बी एक साइड है, तो then अपने पास देखिएगा कि ए बी इक्वल टू क्या है। यदि ए बी आप डिस्टेंस निकालोगे तो क्या आएगा, तो यहाँ से यदि आपके पास ए पॉइंट कितना है, यहाँ पे के कोमा है और क्या आएगा प्लस का अंडर रूट, यहाँ से के है और टू है, और यहाँ पे बी पॉइंट कितना है अपने पास, वो है के और माइनस का टू अंडर रूट क्या है ए के है। यहाँ तक क्लियर है, जो कि इक्वल टू जीरो है। इक्वल टू जीरो कैसे भाई, क्या कर रहे हो, तो यहाँ से ए बी चाहिए, ए बी चाहिए तो डिस्टेंस का फॉर्मूला लगा देंगे, अंडर रूट में रखेंगे क्या, यहाँ से के माइनस के गया तो ये तो जीरो हुआ, और यहाँ पे देखिएगा कि ये कितना आएगा, यह आपके सामने आएगा कि ये दोनों जुड़ के तो हो जाएंगे फोर अंडर रूट ए के, और इसका क्या कर दोगे आप, इस होल स्क्वायर कर दोगे। अब जैसे यहाँ से ये तो हटेगा और ये हटेगा तो आपके लिए देखिएगा कि फोर आएगा और अंडर रूट में ए के आएगा। अब देखिएगा कि के की वैल्यू आप पुट करा दीजिएगा कि पुट करने पे आपके सामने क्या आने वाली है, फोर रूट ए तो ऐसा का ऐसा, इसकी वैल्यू क्या आएगी टू ए। अब देखिएगा कि ए बी है तो यहाँ से फोर और यहाँ पे देखिएगा कि इससे टू आएगा और अंडर रूट थ्री और ये ए आएगा। तो यहाँ से आपके लिए क्या आएगी, ए बी की लेंथ आएगी एट अंडर रूट थ्री, ये आंसर है। तो ले so side of equilateral triangle, side of equilateral triangle is क्या होगी, ए ओ बी, जो कि इक्वल किसके होगी, eight under root three A, और ये अपने पास क्या होंगे, आंसर होंगे। तो ये अपने पास देखिएगा कि ये वाली सभी डिस्टेंस ये सारी क्या है, इक्वल है ना, इसलिए हमने ये किया है। तो अब अपनी जो एक्सरसाइज है वो भी कंप्लीट है।